नमस्कार दोस्तों सवागत हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का दोस्तों आज हम इस वीडियों बताएंगे कि गोड़ा गोड़ी की जब पीट कर जाती है या फिर पीट पे काठी करते हो तो गोड़े पे गोड़े के चलन होने लग जाती है नए गोड़े पे जब काठी करतो की चलन होने लग जाती है वह आपको बैठने नहीं देता है वो सारी तमाम जानकर इस वीडियो में हम बताने वाले हैं वीडियो को एंड तक बने रही है आप हमारी साथ में बिल्कल भी स्क्रेप ना करें वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से सभी से एक चोटी सी बुजारी से प्लीज आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगले वाली वीडियो के नोटिफिक्सन में आपको सबसे पहले चलो दोस्तों वीडियो के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि गोड़ी की जब पीट कर जाती है तो आप क्या करें दोस्तो, जब आप फैस्ट टाइम गोडी पे बैटना है स्टार्ट कर रहे हो यान कि फैस्ट टाइम उस पे घाठी कर रहे हो, सपाट पहली बरी कर रहे हो आप我就tur अप क्या करेंगे कि सपाट कर लेंगे लेकिन 10 या 15 मिनट बाद में गोड़े की पीट पे जलन होने लग जाती है गोड़े की जलन होने लग जाती है तो यानि क्यों बैठने नहीं देता आपको दूसरे दिन बैठने नहीं देगा, एक दिन दो बैठने लेंगे लेकिन दूसरे दिन बैठने नहीं देगा, जब सफाट करेंगे तब या नहीं क्यों ना, बदमासी करेगा, तो ऐसे में क्या करें आफ, गोड़े को फेस्टा मिहला रहे हो, आफ बैठना स्टार्ट कर रहे ह तो ऐसे में क्या करें जब फीट उसकी जले नहीं, जले न मैसूस नहीं, तो आप क्या करें कि मेंधी पाउडर, जो हातों की अपन मेंधी लगाते हैं, हातों भी मेंधी लगाते हैं, लेक्यूड वाली नहीं, पाउडर, मेंधी पाउडर ले आई, उसको पाने बिगो के आद यह सबाट करते हुए यहां से लेकि और यहां तक सिंगाड़ा लगाते हैं न जहांपे काठी लगती हैं उस पीट पूरी पे मेंधी लगा दें दो दिन तक आप महंदी लगाओ, तीसरे दिन आप गोड़े की राइडिंग कर सकते हो, यानि कि जब महंदी लगाने इवाद सुकने इवादने तीसरे दिन आप काटी करोगे और गोड़े को ले जाओगे, तो उसके जलन नहीं होएगे, नए गोड़े पे अलांग की जलन मह जाती है तो यानि 15 मिन्ट से ज्यादा आपको काटे नहीं रहने नहीं देगा दूसरे दिन बैठने नहीं देगा लेकिन आप महंदे लगा के और आराम से उसके साथ में यानि कि उसको हिला सकते हो उसके जलन मैसुस नहीं होएगी और जहां पर गोड़ी की सपाट लगी भी ह आप महंदे लगा के और उसको ठीक कर सकते हो यह थी आज की जानकारी अगले वीडियों फिर मिलते हैं और जानकारी की साथ में तब तक के लिए धन्यवाद